स्वागत है आप सभी का द RADIANT CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग फिर से टाइम Speed and Distance के पार्ट को आगे बढ़ाते हैं और कल जब जहाँ हम लोग ख़त्म किए थे वहीं से आज हम लोग शुरू करते हैं। तो आज हमारा सबसे पहला सवाल क्या है, कल इसी ये एक बनाने के लिए होमवर्क में हमने ये सवाल लिया था। देखते हैं इस सवाल को कैसे हम लोग करते हैं। सेम पहले जैसा है, जो सवाल हमने इसको डिस्कस किया था वैसे ही ये सवाल है, आसान ही है। क्या कह रहा है, एक रेलगाड़ी अपने वास्तविक चाल का तीन बटे चार गुना से चलकर अपने गंतव्य स्थान पर 24 मिनट देरी से पहुँचता है। मतलब जितना उसका Speed होना चाहिए था उसका तीन बटे चार कर देता है, तो गंतव्य स्थान पर पहुँचने में उसको 24 मिनट की देरी होती है। तो वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगेगा? तो बातें तो पढ़कर समझ में आ रहा है कि Distance सेम है, एक कंडीशन है जिसमें कुछ टाइम लगता होगा, फिर अपना Speed तीन बटे चार कर लिया तो 24 मिनट कम लग रहा है पहुँचने में। तो Distance तो सेम है, जब Distance सेम होता है तो आगे हम बात करते हैं क्या है। तो हम सबसे पहले कह रहा है एक रेलगाड़ी अपने वास्तविक चाल का तीन बटे चार से चलकर, तो वास्तविक चाल है कितना ये तो पता नहीं है। हम लोग अगर कह ले वास्तविक क्या है तो पता नहीं है, और वास्तविक हम लोग मान लेते हैं एक है, तो नया चाल क्या हो गया, नया हो गया तीन बटे चार। एक का तीन बटे चार क्या हो जाएगा, तीन बटे चार ही हो जाएगा। चार गुना एक चार और ये हो गया तीन। Speed का रेशियो क्या मिल गया, five is to, sorry, four is to three. Speed का रेशियो अगर ये है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, तीन अनुपात चार हो जाएगा। मतलब पहले इसको तीन टाइम लगता था, अब चार टाइम लग रहा है। क्या हो रहा है, इसको चौबीस मिनट लेट हो रहा है। यहाँ से तीन और यहाँ से चार लगा, कितने का लेट हुआ, एक का लेट हुआ, और सवाल से कितने का लेट हुआ, बारह का। तो एक बराबर है बारह मिनट के। तो हमसे पूछ रहा है वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगेगा, वास्तविक चाल से चलेगा तो कितना समय लगेगा, तीन। तो एक बराबर बारह के है तो तीन किसके बराबर हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस मिनट के। तो वास्तविक चाल से चलने पर उसे छत्तीस मिनट का समय लगेगा। पहले जैसा ही सवाल था, कोई टेंशन नहीं था। अब एक सवाल हमारा क्या है, एक व्यक्ति जब अपनी चाल पच्चीस प्रतिशत बढ़ा देता है तो वह घर से ऑफिस दस मिनट पहले पहुँच जाता है, तो वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगेगा। वही सवाल है, क्या है ना, एक व्यक्ति अपनी चाल पच्चीस प्रतिशत बढ़ा दिया, इसको हम लोग कई तरीके से कर सकते हैं। पच्चीस प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, तो एक बटे पच्चीस, एक बटे चार होता है, और बढ़ा रहा है तो यहाँ प्लस का साइन लगा लेते हैं। फ्रैक्शन वैल्यू का मतलब ये है पच्चीस और बटे एक सौ की, और पच्चीस से एक सौ कट गया, एक सौ से, एक सौ में कट गया चार बार में, एक बटे चार का वृद्धि हो रहा है। इसका मतलब ये कहेंगे पहले इसका चाल चार था और एक बढ़कर कितना हो गया, पांच हो गया। ये किसका रेशियो मिला, Speed का रेशियो मिला। पहले नीचे वाला जो वैल्यू होता है ओरिजिनल वैल्यू होता है, तो पहले Speed चार था, पहले Speed चार था और एक बढ़ के कितना हो गया, पांच हो गया। तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, पांच बटे चार हो जाएगा। तो कह रहा है यहाँ पे दस मिनट पहले पहुँच गया, यहाँ से कितना पहले पहुँचा है, एक, और सवाल से दस मिनट पहले, एक बराबर है दस मिनट के। तो हमसे पूछ रहा है वास्तविक, वास्तविक चाल से चलने पर, यहाँ वास्तविक समय लिखा गया, वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगेगा, वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लग रहा है, पांच, एक बराबर दस के, तो पांच किसके बराबर हो जाएगा, पच्चीस मिनट के। कोई टेंशन नहीं, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल में आते हैं।
सेम वैसा ही सवाल फिर से देखने को मिल रहा है। एक व्यक्ति अपनी चाल 30 प्रतिशत कम कर देता है तो घर से ऑफिस 12 मिनट देरी से पहुँचता है, तो वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगेगा? 30 प्रतिशत कम कर देता है, 30 प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है? तीन बटे दस। नीचे वाला ओरिजिनल होता है तो हम कहेंगे पहले उसका चाल था 10 और 3 की क्या हुआ है कमी, माइनस इसलिए दे रहे हैं क्योंकि कमी है, इसलिए समझने के लिए माइनस तीन की कमी हो गई तो अब उसका Speed कितना हो गया सात। Speed का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा सात बटे दस, मतलब उसका वास्तविक समय कितना है सात और बाद में कितना हो गया दस। कितने की देरी हुई यहाँ से, यहाँ से तीन की देरी और सवाल से बारह की देरी, मतलब तीन बराबर है बारह के, बारह मिनट के, तो एक किसके बराबर हो जाएगा, एक बराबर है चार मिनट के। तो हमसे पूछ रहा है कि वास्तविक चाल से चलने पर कितना समय लगा, तो वास्तविक समय कितना है सात, एक बराबर चार के, तो सात किसके बराबर हो जाएगा अट्ठाईस मिनट के। बिल्कुल आसानी से सवाल सॉल्व हुआ, एक ही क्वेश्चन कॉन्सेप्ट पे हमारा सवाल था। <clears throat> अब सवाल क्या है, अब ये है एक व्यक्ति जब अपनी चाल 18 किलोमीटर प्रति घंटा रखता है तो 10 मिनट देरी से पहुँचता है, जबकि 30 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से वह 10 मिनट देरी से पहले पहुँच जाता है, तो उसके घर से ऑफिस पहुँचने का वास्तविक समय क्या है? सवाल को ध्यानपूर्वक देखना है। सवाल में कुछ नहीं है, कह रहा है कि अगर वो 18 किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो 10 मिनट लेट पहुँचता है। अगर वह क्या कह रहा है कि अगर 18 किलोमीटर प्रति घंटा से गया तो 10 मिनट लेट हुआ, और अगर कह रहा है कि अगर वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता तो 10 मिनट पहले पहुँच जाता। एक बात समझना, अगर हम यहाँ पे टाइम के डिफरेंस की बात करें ना, एक देरी से पहुँच रहा हो, एक पहले पहुँच रहा हो, तो टाइम का डिफरेंस इस दोनों को ऐड करके रखेंगे, जोड़ कर रखेंगे। एक देरी से हो, एक पहले से हो तो टाइम का डिफरेंस ऐड करके, दोनों अगर देरी से हो तो माइनस करके, दोनों अगर पहले पहुँच रहा हो फिर भी माइनस करेंगे। ध्यान से समझ लेना है क्या बताया, अगर टाइम के डिफरेंस की बात कर रहे हैं, अगर एक देरी से पहुँच रहा हो एक पहले पहुँच रहा हो तो टाइम का डिफरेंस क्या होगा, दस प्लस दस बीस। <clears throat> अगर दोनों देरी से पहुँच रहा हो तो टाइम का डिफरेंस क्या होगा, दोनों को माइनस करेंगे। अगर दोनों पहले पहुँच रहा हो तो फिर भी टाइम का डिफरेंस क्या होगा, दोनों को माइनस करेंगे। आते हैं हम कहें पहले इसका चाल क्या था, पहले इसका चाल अठारह था और बाद में इसका चाल क्या हो गया, तीस हो गया। छह से इसको काटते तीन बार में और छह से ये पाँच बार में, Speed का रेशियो तीन बटे पाँच मिला तो टाइम का क्या हो जाएगा, पाँच बटे तीन मिल जाएगा। इसका मतलब पहले इसको पाँच मिनट का पाँच समय लगता था, अब इसको तीन समय लग रहा है। अब क्या है, टाइम के डिफरेंस की बात करते हैं। यहाँ से टाइम का डिफरेंस कितने का, दो का, और सवाल से टाइम का डिफरेंस दस देरी और दस पहले। अभी तुरंत बोले एक देरी रहेगा एक पहले रहेगा तो दोनों को जोड़ कर रखेंगे। यहाँ से टाइम का डिफरेंस दो का और वहाँ से टाइम का डिफरेंस बीस का, दो बराबर है बीस मिनट के, तो एक बराबर किसके हो जाएगा, एक बराबर हो जाएगा दस <coughs> मिनट के। तो हमसे पूछा उसके घर से ऑफिस पहुँचने का वास्तविक समय क्या है, भाई वास्तविक समय क्या है, तो ये ध्यान से समझना, हमसे पूछा है उसके घर पहुँचने का वास्तविक समय क्या है, या तो हम पांच बराबर या तो तीन बराबर निकालते हैं। क्या ये पांच वास्तविक समय था? नहीं, अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा है तो पांच समय लग रहा है, हम पांच बराबर निकालते हैं।
पाँच बराबर क्या आ गया? पचास मिनट। ध्यान से समझना, पहले ऑप्शन में पचास रहेगा और ये गलत हो जाएगा। पचास मिनट कब लगता है? <coughs> जब वो 18 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है। तो इस कंडीशन में तो इसको 10 मिनट की लेट हो गए था ना, 10 मिनट लेट हो गया था। इसका मतलब इसमें 10 मिनट एक्स्ट्रा है, वास्तविक समय से देरी होने का मतलब क्या है, 10 मिनट ज्यादा समय लिया। ये 18 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता तब इसको 50 मिनट लगता। इसका मतलब है ये 10 मिनट लेट देरी से पहुँचा है। 10 मिनट देरी से मतलब है हम इसमें से 10 मिनट क्या कर लें, 10 मिनट माइनस कर लेते हैं, तो वास्तविक एक्चुअल टाइम, वास्तविक समय क्या हो जाएगा, तो 40 मिनट हो जाएगा। हम चाहते तो यहाँ से भी निकाल सकते थे। एक बराबर तीस के, तो तीन किसके बराबर, तीन बराबर तीस मिनट के। अब ध्यान से समझना, 30 मिनट कब लगता, जब ये 30 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता तो इसमें 10 मिनट पहले पहुँच जाता, मतलब क्या इसमें 10 मिनट कम है, तो हम इसमें प्लस 10 और कर देते तो क्या हो जाता, 40 मिनट इसको लगता। इस तरीके से हमें इस सवाल को समझना होगा। <clears throat> चलिए नेक्स्ट सवाल में आते हैं। सेम वैसा ही सवाल फिर से हमारा है, सेम है। एक व्यक्ति जब अपनी चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा रखता है तो सात मिनट देरी से पहुँचता है। यदि वह छह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो पाँच मिनट पहले पहुँच जाता है। सेम वैसा ही सवाल है। हम कह रहे हैं पहले इसका Speed कितना था, पाँच, फिर उसके बाद Speed कितना हुआ, छः। अगर Speed का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, छः बटे पाँच हो जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ से टाइम डिफरेंस कितने का, तो यहाँ से टाइम डिफरेंस एक का सवाल से देखते हैं, सात मिनट देरी और पाँच मिनट पहले, तो जब देरी और पहले रहे तो जोड़ कर रखते हैं टाइम को डिफरेंस को, सात पाँच बारह, तो एक बराबर हो जाएगा किसके, बारह मिनट के। इसलिए छह बराबर या पाँच बराबर जो निकालना निकाल सकते हैं। <clears throat> छह बराबर क्या हो जाएगा, बहत्तर मिनट। अब बहत्तर मिनट अगर लग रहा है, इसका मतलब पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा है तो बहत्तर मिनट में पहुँच रहा है, जिसमें से सात मिनट देरी है, मतलब इसमें सात मिनट क्या है, ज्यादा है। तो वास्तविक समय निकालने के लिए क्या करते हैं, सात हम लोग माइनस कर लेते हैं, तो क्या मिल जाएगा, पैंसठ मिनट इसका टाइम हो जाएगा। सीधी सी बात है, देरी होगा तो माइनस कर लेंगे वास्तविक समय के लिए, अगर पहले पहुँच रहा होगा तो प्लस कर देंगे, वास्तविक समय हमें मिल जाएगा। <clears throat> चलिए नेक्स्ट सवाल में आते हैं। एक व्यक्ति जब अपनी चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा रखता है तो वह घर से ऑफिस दस मिनट देरी से पहुँचता है, जबकि चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दस मिनट पहले पहुँच जाता है, तो घर से ऑफिस की दूरी क्या है। फिर वही सवाल हो गया, पहले Speed कितना था, <clears throat> पहले Speed तीन, बाद में Speed कितना, चार। Speed का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, चार बटे तीन। यहाँ से टाइम का डिफरेंस कितने का, एक का सवाल से देखते हैं, दस मिनट देरी और दस मिनट पहले, <clears throat> दस मिनट देरी था और दस मिनट पहले, मतलब क्या करेंगे, पह, पहले और देरी हो तो क्या करेंगे, जोड़ कर रख लेंगे, एक बराबर बीस के, एक बराबर बीस के तो चार बराबर निकालते हैं, चार बराबर क्या आ गया, अस्सी मिनट। मतलब अब ध्यान से समझना, हमसे क्या पूछा है तो घर से ऑफिस की दूरी। अच्छा, इस सवाल में क्या है ना, दूरी हमसे पूछा है, डिस्टेंस। जब ये तीन किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है तो इसको अस्सी मिनट लग रहा है। वास्तविक समय अगर पूछता तो ये देरी वाले को हम लोग क्या करते हैं, माइनस कर लेते, सत्तर मिनट आंसर होता है। हमसे पूछा वास्त इसका दूरी क्या है, दूरी बराबर क्या होता है, डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। देखो <clears throat> ये अस्सी मिनट कब का निकाले, पहले वाले का ना, तो स्पीड रखेंगे ये तीन और ये अस्सी मिनट है तो टाइम रख दिया अस्सी और बटे साठ करना पड़ेगा क्योंकि आवर में बनाना पड़ेगा। ये हो जाएगा क्या, तीन से दो बार में, दो से चार बार में, डिस्टेंस कितना है तो चार किलोमीटर है। क्लियर। अगर हमसे यहाँ वास्तविक समय पूछा जाता ये भी लिख देते, एक्चुअल टाइम अगर पूछा जाता तो अस्सी मिनट था, इसमें दस मिनट की देरी हो रही थी तो दस माइनस कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, सत्तर मिनट इसका एक्चुअल टाइम हो जाता अगर हमसे पूछा जाता तो। <clears throat> चलिए फिर से सवाल, रमेश जब चार, चार किलोमीटर की चाल से प्रति घंटा की चाल से चलता है तो एक निश्चित दूरी तय करने में पंद्रह मिनट लेट हो जाता है। जब वह चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा कर देता है तो वह दस मिनट देरी से पहुंचता है, तो निश्चित दूरी क्या है। फिर इसमें दूरी पूछा गया सवाल से में, पहले स्पीड क्या था चार, अब स्पीड कितना हो गया पाँच, स्पीड का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा पाँच बटे चार, टाइम का डिफरेंस कितने का एक का, और सवाल से टाइम का डिफरेंस देखते हैं, पंद्रह मिनट लेट दस मिनट देरी, मतलब दोनों लेट हो रहा है ना, दोनों लेट हो रहा है तो कंडीशन क्या होता है माइनस करके होता है, पंद्रह में से दस माइनस कर लेंगे क्या मिलेगा पाँच, एक बराबर हो जाएगा पाँच मिनट के, इसलिए पाँच बराबर निकाल लेते क्या हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस मिनट के। मतलब अगर चार <coughs> चार किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जाता है तो इसको कितना टाइम लगेगा पच्चीस मिनट का टाइम लगेगा। डिस्टेंस निकाल लेते हैं, distance equal to speed into time, speed क्या होगा चार, ये इसका स्पीड चार और टाइम कितना है इसका पच्चीस, पच्चीस और बटे साठ कर लेते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे आवर में बनाना पड़ेगा। चार से पंद्रह बार में, पाँच से पाँच बार में, पाँच से तीन बार में क्या आ जाएगा पाँच बटे तीन किलोमीटर आंसर हो जाता है। हम लोग चाहते तो यहाँ से भी करके एक बराबर पाँच तो चार बराबर क्या हो जाता चार बराबर बीस मिनट। लेकिन ये ध्यान रखना अगर नीचे वाला टाइम निकालते हैं तो हमें स्पीड क्या लेना होगा, बाद वाला स्पीड लेना होगा। ये स्पीड उस कंडीशन को भी निकाल लेते डिस्टेंस, बाद वाला स्पीड पाँच <coughs> और बाद वाला ये टाइम बीस, बीस बटे साठ कर लेते हैं, बीस तिया साठ क्या मिल जाएगा पाँच बटे तीन किलोमीटर। दोनों से हम लोग आज डिस्टेंस को निकाल सकते हैं, वास्तविक समय को भी दोनों से निकाल सकते थे, डिस्टेंस को भी दोनों से निकाल सकते थे। चलिए अब नेक्स्ट में, नेक्स्ट सवाल में देखते हैं क्या है। <coughs> श्याम तथा राधा एक दूसरे से मिलने के लिए क्रमशः ए और बी बिंदु से निकलते हैं। उनकी चाल क्रमशः 21 किलोमीटर प्रति घंटा और 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। मिलने के समय श्याम राधा से 500 मीटर ज्यादा चल चुका है, तो ए और बी के बीच की दूरी क्या है? अगर सवाल को देखें ना, अब क्या है, <clears throat> एक कॉन्सेप्ट को यहाँ समझना होगा। श्याम और राधा अलग अलग बिंदु से ए और बी से निकला, एक ही समय पर दोनों निकल गया। निकलने के बाद क्या बोला, एक का चाल श्याम का चाल दिया हुआ है और राधा का चाल दिया हुआ है, दोनों एक तरफ से श्याम चला। अगर हम बात करें ये ए और बी है, ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है, यहाँ से श्याम 21 किलोमीटर प्रति घंटा से चलना शुरू कर दिया और यहाँ से राधा क्या हुई 15 किलोमीटर प्रति घंटा से चलना स्टार्ट कर दी। तो क्या होगा, बीच में कहीं ना कहीं आके ये दोनों मिलेगा, दोनों कहीं ना कहीं आके मिलेगा, और जितना देर ये चला उतना ही देर ये चल रहा है, मतलब सेम टाइम चल रहा है, जितना देर श्याम चला उतना ही देर राधा चली, सेम समय मतलब मीटिंग टाइम सेम है। उस कंडीशन में क्या हो रहा है, इसका Speed ज्यादा होने के कारण श्याम क्या है 500 मीटर ज्यादा चल रहा है, क्योंकि इसका Speed ज्यादा है। तो हमसे पूछा है इस बीच की <clears throat> दूरी बताना है। एक बात समझना है, जब टाइम सेम होना, मीटिंग टाइम सेम हो, इससे पहले Distance सेम हुआ करता था, अब हम मीटिंग टाइम अगर बात करें, मीटिंग टाइम अगर सेम हो तो जो Speed का रेशियो होता है ना, वही Distance का भी रेशियो होता है। मतलब Speed का रेशियो जो हमें मिल जाएगा, जो Speed का रेशियो होगा वही Distance का रेशियो, और जो इस Distance का रेशियो होगा वही क्या होगा, Speed का रेशियो। ये ध्यान रखना है। मीटिंग टाइम अगर सेम हुआ तो Speed का जो रेशियो वही Distance का रेशियो। अगर हम बात करते हैं इस सवाल में क्या है, श्याम का Speed क्या है, <clears throat> श्याम का Speed है 21, राधा का Speed क्या है 15। रेशियो अगर हम लोग निकाले तीन सते पन इक्कीस और तीन पचे पंद्रह। Speed का रेशियो अगर सात बटे पाँच है तो भाई साहब Distance का रेशियो क्या हो जाएगा, सात बटे पाँच ही हो जाएगा। मतलब श्याम चला सात और राधा चली कितना, पाँच चले। क्या कह रहा है, श्याम 500 मीटर ज्यादा चला, तो यहाँ से श्याम कितना ज्यादा चला, दो ज्यादा चला। सवाल से 500 मीटर ज्यादा चला, दो बराबर किसके, 500 के, दो बराबर 500 के, तो एक किसके बराबर, 250 मीटर के। <clears throat> तो हमसे क्या पूछा, ए और बी के बीच की दूरी, ए और बी के बीच की दूरी कितना है, सात पाँच बारह, इसलिए बारह बराबर निकालते 250 गुना बारह क्या हो जाएगा, 3000 मीटर। 3000 मीटर का मतलब क्या होता है, हजार से भाग लगा दे तो 3 किलोमीटर। क्या कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्या था सवाल। चलो एक सेम और सवाल करते हैं, आप लोग चाहो तो वीडियो पॉज करके इसको बनाओ, देखो बनता है या नहीं बनता है। <coughs> सवाल क्या है, ए और बी एक दूसरे से मिलने के लिए क्रमशः पी और क्यू बिंदु से निकलते हैं। उनकी चाल क्रमशः 18 किलोमीटर प्रति घंटा और 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। मिलने के समय बी ए से 200 मीटर कम चल चुका है, तो ए और बी के बीच की दूरी क्या, सेम वही सवाल है। अगर हम बात करें ए का Speed क्या है, तो ए का Speed है 18, बी का Speed क्या है तो 15। <coughs> अच्छा इस बात भी तो सेम ही है ना, दोनों एक ही समय निकलता है तो टाइम तो सेम है ना, तो मीटिंग टाइम क्या है, सेम है, तीन से छः बार में, तीन से पाँच बार में। <coughs> अगर ये Speed का रेशियो छः बटे पाँच तो टाइम का सॉरी Distance का रेशियो क्या हो जाएगा, छः बटे पाँच है। मतलब ए छः चला और बी कितना चला, पाँच चला। सवाल में क्या कहा, बी ए से 200 मीटर कम चला, यहाँ बी ए से कितना कम चला, एक और सवाल से 201 बराबर है 200 के। तो हमसे क्या पूछा है, ए और बी के बीच की दूरी, ए और बी के बीच की दूरी कितना, ग्यारह, एक बराबर 200 के, तो ग्यारह किसके बराबर, 2200 मीटर के। ये मीटर में था तो ये भी मीटर में। अगर किलोमीटर में बनाए तो एक हज़ार से भाग लगाते, डिवाइड कर देते हैं तो क्या मिल जाएगा, टू पॉइंट टू किलोमीटर हो जाएगा। एकदम आसानी से इस कॉन्सेप्ट से हमारा सवाल सॉल्व होते जा रहा है। <coughs> अच्छा, अगला सवाल देखते हैं, इसी टाइप का, इसी कॉन्सेप्ट पे है ये सवाल। कह रहा है एक सिपाही <coughs> एक चोर को 200 मीटर की दूरी से देखता है <coughs> और भागना शुरू कर देता है। यदि चोर और सिपाही की चाल क्रमशः 10 किलोमीटर प्रति घंटा और 12 किलोमीटर प्रति घंटा है तो पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तय कर चुका होगा। सवाल को देखना है। एक क्या था ना, 200 मीटर की दूरी पर चोर खड़ा था। जैसे ही सिपाही चोर को देखा दोनों भागना शुरू कर दिया। भागते भागते क्या हुआ, दोनों का Speed अपना दिया हुआ है। पकड़े जाने से पहले हमसे पूछ रहा है कि चोर चोर ने कितनी दूरी तय किया हो, मतलब दोनों भाग रहा है। इसका मतलब दोनों सेम, जितना देर चोर <coughs> भाग रहा है उतना देर पुलिस भी भाग रहा है। इसका मतलब क्या है, दोनों सेम सेम टाइम पर भागने के बाद चोर का Speed कम होने के कारण क्या होता है, वो पकड़ा जाएगा। तो मीटिंग टाइम सेम है, मीटिंग टाइम जब सेम है तो हम क्या कहेंगे, Speed का जो रेशियो होगा वही Distance का रेशियो होगा। भाई चोर का Speed क्या था, दस था, और पुलिस का Speed क्या था, बारह। दो से पाँच बार में, दो से छः बार में। Speed का रेशियो अगर ये है तो Distance का रेशियो क्या हो जाएगा, छः बटे पाँच। चोर कितना गया, छः, पुलिस कितना गया, पाँच। अच्छा, ये जो दोनों के बीच में कितने का Distance है, बीस दो सौ मीटर का है ना। चोरों सिपाही के बीच में कितने का Distance था, दो सौ मीटर का। यहाँ से चोरों सिपाही के बीच में कितने का Distance है, एक का, एक बराबर दो सौ के। तो हमसे क्या पूछा है, पकड़े जाने से <coughs> पहले चोर कितनी दूरी, मतलब चोर का दूरी पूछा है, चोर कितना दूरी जा रहा है, छः, इसलिए छः बराबर क्या हो जाएगा, बारह सौ मीटर हो जाएगा। बस बारह सौ मीटर या फिर वन पॉइंट टू किलोमीटर कह देंगे। मिल गया आसानी से आंसर। तो चलो विशेष आज के लिए हम लोग इतना ही रहने देते हैं। आ, ए, एक सेकेंड, इसमें एक चीज, एक चीज हमने गलती कर दिया है, बस एक माइन्यूट सी, एक छोटा सा परेशानी। आ, परेशानी ये है कि हम Speed, Speed का रेशियो पाँच बटे छः, तो Distance का भी तो पाँच बटे छः ही होगा ना, एकाएक इस पे नज़र पड़ा हमें। आ, तो ये थोड़ा सा हम इसको चेंज कर लेते हैं, थोड़ा सा चेंज। अगर Speed का रेशियो पाँच बटे छः है, Speed का रेशियो पाँच बटे छः, तो Distance का भी रेशियो क्या होगा, पाँच बटे छः ही होगा। बस इसके लिए माफ़ी चाहते हैं, यहाँ पे हमने गलती मिस्टेक कर दिया। तो अब देख लेते हैं, यहाँ से डिफरेंस कितने का, एक का, और सवाल से डिफरेंस कितने का, दोनों के बीच दो सौ का, एक बराबर दो सौ के। तो हमसे क्या पूछ दिया है कि भाई पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तय करेगा, चोर का दूरी क्या है, पाँच, इसलिए पाँच बराबर निकाल लेते हैं, क्या हो जाएगा, एक हज़ार मीटर। एक हज़ार मीटर का मतलब क्या हो जाता है, एक किलोमीटर। इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गया था। चलिए तो विशेष आज के लिए इतना रहने देते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।